Hello my dear student, I welcome you all my YouTube channel MSG Career Point. प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में NCERT की क्लास सिक्स की इंग्लिश बुक को पढ़ने चल रहे हैं, जिसका नाम है ApactwiththesunNCERTEnglish. ठीक, ApactwiththesunNCERTEnglish ये क्लास सिक्स की इंग्लिश बुक है, जिसका आज हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, A Tale of Two Birds। ठीक, तो चलिए मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे, आराम से समझेंगे और लास्ट में सारे क्वेश्चन का आंसर भी इसी वीडियो में आपको मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी class. First of all introductory line देख लेते हैं यहाँ पे, इसमें क्या है। A mother bird and her two young ones lived in a forest. Means एक मदर बर्ड थी जो जंगल में अपने दो छोटे-छोटे बच्चों के साथ रहती थी। The mother was killed in a storm. Mother एक तूफान में मर गई है, गई थी। And then after the young birds were separated from each other, और दोनों बच्चे एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। Each found a different home, और दोनों बच्चों अलग-अलग घर को प्राप्त होते हैं। कहने का मतलब दोनों बच्चे बिछड़ जाते हैं, कोई दूसरे घर में जाता है तो कोई अलग घर में पहुंच जाता है। तो चलिए स्टोरी पढ़ते हैं लाइन बाय लाइन, फिर मज़ा आएगा। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. जंगल एक चिड़िया और उसके दो न्यू बॉर्न बेबी जो अभी नवजात शिशु थे, दो छोटे-छोटे बच्चे जंगल में रहा करते थे। They had a nest in a tall, वो बड़े से वृक्ष पर एक घोंसला बना के रहते थे। इन अ टॉल का मतलब यहाँ पर टॉल ट्री से है। Shady tree and there the mother bird took care of her little ones day and night. तो एक शैडी में छायादार वृक्ष में घोंसले बनाकर वह चिड़िया दोनों बच्चों के साथ रहती थी और दिन रात उन दोनों बच्चों की केयर किया करती थी। Correct. One day there was a big storm. एक दिन क्या हुआ, एक बहुत मजबूत तूफान आ गया। And there was a thunder, lightning and rain. Thunder में बादल गरजने लगा, बिजली चमकने लगी, लाइटनिंग बिजली चमकने लगी, एंड रेन वर्षा होने लगी थी। And the wind blew down many trees, और हवाएं जो बहुत से वृक्षों को ब्लू डाउन कर दिया, मतलब डैमेज कर दिया, गिरा दिया। The tall tree in which the birds lived also came down, और जिस वृक्ष पे वह पक्षी अपने दोनों बच्चों के साथ रहा करती थी वह वृक्ष भी केम डाउन, गिर गया। A big heavy branch hit the nest and killed the bird, और एक बड़ा हैवी ब्रांच, एक बड़ी सी शाखा उस नेस्ट पे गिरती है और बर्ड मर गई थी। क्या होता है, बर्ड मर जाती है।
Unfortunately for the baby birds, strong wind blew them away to the other side. और सौभाग्य से उस बर्ड के दोनों बच्चे हवा में से उड़ गए और कहाँ गए, दूर उड़ जाते हैं, other side of the forest, जंगल के दूर साइड, दूसरे साइड में जाके गिरते हैं। ठीक, यहाँ तक clear. One of them came down near a cave. उनमें से दोनों बच्चों में से एक बच्चा, एक चिड़िया एक केव गुफा के पास जाके गिरी। Where a gang of robbers lived, जहाँ पर डाकुओं का एक समूह रहा करता था, डाकुओं का गैंग्स रहा करता था, डाकुओं का गैंग में समूह रहा, रहा करता था। The other landed outside in a rishi's ashram a little distance away. और दूसरी चिड़िया कहाँ जाती है, एक दूर किसी ऋषि आश्रम में जाके गिरी, दूर किसी ऋषि आश्रम में जाके गिरी। <clears throat> देखिए इस जंगल का सीन दिया गया है, इस जंगल का सीन है। यहाँ देखिए केव में, यहाँ गुफा है, एक बर्ड गुफा में केव में जाके गिरती है और दूसरा किसी जंग, अ, ऋषि के आश्रम में जाकर गिरी है। अब आगे देखते हैं। डेज पास्ट, दिन बीत गया। And baby birds became very big bird. अब छोटे छोटे जो बच्चे थे दोनों अब बड़े हो गए थे। One day the king of the country came to the forest to hunt. एक दिन उस एरिया का, उस कंट्री, उस देश का, उस राज्य का राजा जंगल में शिकार करने के लिए गया। He saw deer rode after it. उन्हें देखा तो उस राजा ने एक डियर को देखा, एक हिरन को देखा तो उसके पीछे भागे। And it run deep into the forest followed by the king. और राजा उस डियर का पीछा करते हुए जंगल की तरफ चला गया। The soon lost the king, soon the king lost his way. जल्द ही राजा जंगल में चले जाते हैं और अपना रास्ता भूल जाते हैं। And they didn't know where he was. अब उनको ये नहीं पता कि वो जंगल के किस छोर पे आकर रुक गए हैं, वहाँ से आगे पीछे का रास्ता उनको नहीं समझ में आ रहा था। He rode on a long time till, देखिए, he rode on for a long time till he came to the other side of the forest. तो जंगल के दूसरे साइड में पहुँचने के लिए उनको बहुत ज़्यादा समय लगा।
Very tired by now, और अब वो बहुत थक चुके थे। कौन? राजा जंगल से दूसरे छोर तक जाते जाते बहुत थक चुके थे। He got off his horse, तो अपने घोड़े से अब उतरते हैं। तो उतरने के बाद he sat down under a tree, फिर एक वृक्ष के नीचे बैठ जाते हैं। स्टूड नियर अ केव, जहाँ वह वृक्ष कहाँ था? इस एक केव के पास ही था, मीन्स एक गुफा के पास वृक्ष के नीचे राजा बैठ गए। Suddenly he heard a voice cry out, अचानक उनको एक आवाज़ सुनाई देती है जो कि चिल्लाहट की आवाज़ थी, चिल्ला रहा था कौन? क्विक हरी अप, जल्दी करो जल्दी करो, there someone's under tree, देखो देखो कोई उस ट्री के नीचे आया है, कोई है। Come and take his jewel, means चलो आओ जल्दी और उसके सारे ज्वेल हीरे जवाहरात जो हैं उसको छीन लो। एंड his horse, उसके घोड़े को भी ले लो। हरी जल्दी करो, or else he will slip away, नहीं तो वह भाग जाएगा। The king was amazed, ये सब सारी बातें सुन करके राजा आश्चर्य में था कि ये किसकी आवाज़ है। ही लुक अप, इधर उधर देखा, एंड सा अ बिग, क्या देखा? एक बड़ा सा brown bird on the tree under, वृक्ष पर एक बड़, बहुत बड़ा ब्राउन कलर का ट्री था, अ, पक्षी थी। Which was sitting, जो बैठी कहाँ थी? अंडर the tree, एक वृक्ष के नीचे बैठी थी। He also heard the faint noises issuing from the cave, और गुफा से एक अजीब प्रकार की आवाज़ को भी, शोरगुल को भी सुना उस राजा ने। He quickly got on his horse, तुरंत तो अपने घोड़े पर बैठा, and rode away as fast as he could, जितनी जल्दी हो सकता, जितनी तेज हो सकता था उतनी तेज गति से राजा अपने घोड़े को लेकर वहाँ से चल दिया। यहाँ तक आया बच्चों समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए सारी कहानियाँ हैं और यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है, the king was amazed to hear a similar voice again. आगे क्या होता है, वैसे ही वॉइस को फिर से सुनकर राजा यहाँ पे आश्चर्य में पड़ता है। He came to the know bird's true story, फिर वो इसकी कहानी यहाँ पर मिलेगी आपको। यहाँ पर देखिए, soon soon he came to the to a clearing which looked like an ashram. जल्दी वो किसी और आगे बढ़ जाता है, एक साफ सुथरा स्थान पर आ गया जहाँ पर कुछ आश्रम जैसा था। It was the rishi's ashram, यह किसी ऋषि का आश्रम था।
The king tied his horse to a tree. फिर वह राजा क्या करता है, अपने घोड़े को एक ट्री से, एक वृक्ष से बाँध दिया। And sat down in the shade, in its shade, और वो उसी ट्री के छांव में बैठ गया। Suddenly he heard a gentle voice. अचानक उसने एक बहुत ही जेंटल मीन्स बहुत ही अच्छी आवाज़ को सुना। अनाउंस, जो पुकार रहा था, welcome to the ashram sir, कह रहा था। उस आवाज़ में <clears throat> क्या थी कि सर आपका इस आश्रम में स्वागत है, प्लीज़ गो इनसाइड, चलिए अंदर आइए, एंड रेस्ट, आइए सर और रेस्ट कीजिए। The rishi will back soon, Rishi will back will be back soon, there some cold water in the pot. ऋषि भी वापस वहाँ गए। अब क्या देखते हैं, there some cold water in the pot, वहाँ पर कुछ ठंडा पानी बर्तन में रखा हुआ था। Please make yourself comfortable, और क्या कह रहे थे लोग कि प्लीज़ आप यहाँ आराम कीजिए, कंफर्टेबल फील करिए यहाँ पे। The king looked up and up and saw a big brown bird in the tree. अब राजा इस आवाज़ को सुनकर क्या किया, ऊपर देखा, अप देखा और क्या देखा, एक brown bird in the tree. वृक्ष में देखता है एक ब्राउन कलर का बर्ड वहाँ पर भी था। He was amazed, इस बार फिर से आश्चर्य में पड़ गया, शॉक्ड हो गया राजा। This one true looks like the other bird outside the cave. यह बर्ड सेम उसी बर्ड की तरह लग रहा था जैसे कि उसने उस गुफा में देखा था। He said to himself aloud, वो अपने आप में ही बोला, अपने आप से तेजी से बोला कि यू आर राइट सर ना। ये सारी बातें वो कह रहा है कि लगता है तो यह जो बर्ड दिख रहा है तो उस गुफा वाले बर्ड की तरह है, अपने मन में सोच रहा था। तो सामने से आंसर आया, हाँ सर आप सही कह रहे हैं। आंसर द बर्ड, उस चिड़िया ने उत्तर दिया, he is my brother but has made friends some with robbers. उस वह चिड़िया बताती है, जो आश्रम वाली चिड़िया बताती है कि सर आप सही सोच रहे हैं कि केव में जो गुफे गुफा में वो बर्ड है वह भी मेरा ही क्या है, मेरा भाई है, बट इस वक्त वो किसी रोबर्स मीन्स डाकुओं के साथ हो चुका है। He no talks as they do.
चोर लोग, डाकू लोग जैसे बात करते हैं उसी तरीके से वह भी अब बात करने लगा है। He doesn't not talk to me any more, है ना, लेकिन वह मेरी तरह बात नहीं कर सकता। कहने का मतलब वह हमारी तरह नहीं है, वह डाकुओं की तरह हो चुका है। Just then the rishi enter the ashram, और फिर ऋषि उस आश्रम में प्रवेश करते हैं, आश्रम में प्रवेश करते हैं। ऋषि ने आश्रम में प्रवेश किया। फिर देखिए, welcome welcome sir, he said to the king. तो उस ऋषि ने राजा से बोला कि सर आपका यहाँ पर स्वागत है। Please come inside and make yourself at home. कहा कि सर प्लीज़ घर में आइए और अपने आप को आराम दीजिए, मीन्स रेस्ट कीजिए। You look tired, आप बहुत ही थक गए हैं, आप बहुत ही थके हुए दिख रहे हैं। रेस्ट फॉर अ वाइल्स, कुछ क्षण आराम कीजिए। Then you can share my food, उसके बाद आप भोजन कीजिए। The king told the rishis story of the two birds. तो राजा ने दोनों बर्ड्स की कहानी सुनाई। On how each had behaved so differently though they looked like so alike. और दोनों बर्ड्स, कहा कि दोनों बर्ड्स एक समान दिखते थे, लेकिन दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क था, दोनों के व्यवहार में बहुत अंतर था। The forest is full of surprise, the forest is full of surprises, जंगल जो आश्चर्य से भरे होते हैं। He said, उसने कहा। द होली मैन स्माइल्ड, वह होली मैन मीन्स वह साधु, आश्रम के साधु ने स्माइल किया एंड सेड, बोला, after all one is known by the company one keeps. अच्छी लाइन है देखिए बच्चों कि हर कोई अपनी कंपनी से जाना जाता है, मीन्स किसी की पहचान उसके मित्रों से होती है, उसकी जान पहचान वालों से होती है, उसके संगत से होती है, है ना। जो व्यक्ति जिसके जिस तरीके के मित्र दोस्त तैयार होते हैं वह व्यक्ति भी वैसा ही बन जाता है। क्योंकि जो पहला बर्ड रॉबर्स डाकुओं के गुफा में जाके गिरा, अब वो डाकू बन चुका है। लेकिन दूसरा वाला बर्ड्स जाके एक आश्रम में गिरा था, इसलिए वह अब ऋषि बन चुका है, एक विद्वान संत बन चुका है। तो वही कह रहे हैं जैसी कंपनी मिलती है, जैसा संगत मिलता है, लोग वैसा ही बन जाते हैं। क्लियर? देखिए, the birds has always heard that talk of robbers. अब कहता है वह बर्ड हमेशा डाकुओं की ही बातें करता था। And he intimate them and talk about the robbing people. फिर लोगों को रॉबिंग करने लगा, डाकू के द्वारा सारी लूटने की ही बातें सुनता था तो लोगों को लूटता है अब। And this one has repeated what he has always heard. और जो कुछ भी उसने वह देखता है वही रिपीट करता था। यानी मतलब डाकू जो कुछ भी किया करते थे वही वह बर्ड भी करने लगा। He welcome people to ashram. लेकिन ये पहला वाला जो है लोगों को आश्रम में welcome करता था। Now he come inside and rest. कहता है लेकिन अब, अब आइए और यहाँ पर रेस्ट कीजिए। I will tell you more about this place and these birds. तो चलिए रेस्ट कीजिए, मैं आपको यह इस स्थान के बारे में और भी अधिक बताऊंगा और इन चिड़ियों के बारे में भी और अधिक आपसे डिस्कस करूंगा। तो बच्चों I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए फटाफट हम देख लेते हैं क्वेश्चंस का आंसर। ये सारे क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर भी हम देखेंगे। सो my dear student, आपको स्टोरी I hope पसंद आई होगी, समझ में आया होगा। अगर जो कुछ ना समझ में आया हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए अब सारे क्वेश्चन का आंसर हम कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा और आंसर भी देख सकते हैं, एक बार मैं रिपीट कर दूं। First question, how did the two babies baby birds get separated? किस तरीके से दोनों बच्चे, उस पक्षी के दोनों प-, बच्चे अलग हो गए थे? तो इसका आंसर आप जानते ही हैं कि तूफान आया था, ट्री गिर गया और उसकी मदर बर्ड मर गई, लेकिन ये सब उड़कर चले गए कहाँ पर? एक आश्रम में जाकर गिरा और दूसरा वाला एक गुफा में, रॉबर्स की गुफा में गिरा। तो उसी बात को आप ऐसे नोट कर सकते हैं। देखिए, the bird lived in a tree in the forest with their mother. One day a forest had a storm and tree fell, killing the mother. Both the baby birds were flown from there by wind. तो दोनों बच्चे हवा के द्वारा वहाँ से उड़ गए। And they landed at two different places, दो अलग-अलग स्थानों पे गिरते हैं। दस गॉट सेपरेटेड, और इस तरीके से दोनों अलग हो गए। क्लियर? तो चलिए नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप अपने नोट्स बनाइए यहाँ से। सेकंड क्वेश्चन है, Where did each of them find a home? दोनों ने मीन्स दोनों कहाँ कहाँ अपना घर बनाया या पाया? तो answer, one of the baby birds found home in a cave, एक गुफा में अपना घर बनाया। And that had robbers living in it, जहाँ पर रॉबर्स रहा करते थे। While the other one landed living near in ashram of rishi, दूसरे ने एक ऋषि के आश्रम के पास अपना घर बनाया। Both these places were on opposite end of the forest, दोनों प्लेस फॉरेस्ट के अपोजिट साइड में थे, मीन्स डिफरेंट साइड में ना, ठीक। तो इस तरीके से इसका आंसर आप नोट कीजिए। आगे बढ़ते हैं, third question answer, what did the first bird say to stranger? तो पहली पक्षी ने स्ट्रेंजर से क्या कहा? स्ट्रेंजर का मतलब यहाँ पे किंग से है। The first bird spoke to alert robbers in the cave. तो फर्स्ट बर्ड ने कहा कि रॉबर्स से आप, अ, जो गुफा में रॉबर्स हैं उनसे सावधान रहिए। That there was a person with jewellery beneath the tree and should be looted soon, otherwise he might slip away. देखिए दोस्तों, बच्चों, एक कहा जा रहा है, एक बार फिर से नोट कर लें इसको कि what did the first bird say to stranger. तो पहले बर्ड ने स्ट्रेंजर से क्या कहा? वही कहा कि देखो कोई आया है, जल्दी से लूट लो, सारे उसके जे-, जेवर लूट लो, नहीं तो भाग जाएगा, यही बोला था ना। तो वही बात हमने यहाँ पर आंसर में नोट किया है। यहाँ पर आप देख लें, the birds spoke to alert robbers, robbers को पहले अलर्ट करता है गुफा में जितने रॉबर थे, और बोला there was a person with jewellery, हीरे सोने चांदी के साथ एक पर्सन है, कहाँ पर? ट्री, ट्री के नीचे, and should be looted soon, जल्दी ही लूट लो, otherwise he might slip away, अन्यथा वह भाग जाएगा। ठीक, तो चलिए चौथा आंसर देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है, what did the second bird say to him. लेकिन सेकेंड बर्ड ने उससे क्या कहा? सेकेंड बर्ड ने कहा कि the second bird lived in the rishi's ashram, जो बर्ड आश्रम में रहा करती थी, ही वेलकम्ड द किंग, राजा को उसने वेलकम किया अपने आश्रम में, and told him where could what cold water was, और बताया कि ठंडा पानी कहाँ था, and asked him to wait inside for the rishi to return, और कहा कि ऋषि के आने तक आपको, आप यहीं पर रहें, आराम करें। ठीक, fifth number, How did the Rishi explain the different way in each bird behave? किस तरीके से ऋषि ने दोनों बर्ड्स की डिफरेंट डिफरेंट बिहेव को एक्सप्लेन किया? देखिए, the Rishi said that there was a stark different between behaviour of both. कहा कि दोनों के बिहेवियर में बहुत अंतर है। The birds because of different of company they lived into. क्यों? क्योंकि दोनों अलग-अलग कंपनी के साथ रहते हैं, अलग-अलग लोगों के साथ रहते हैं। ठीक। The bird they had always, the bird they has always, आगे देखते हैं, always heard, always heard to talk to robbers imitate words of robber. वह चिड़िया जो हमेशा जानो, अ, रॉबर्स डाकुओं के साथ रहती थी, वह जा-, डाकुओं जैसा ही इमिटेट करती थी, जानवर जैसा ही व्यवहार किया करती थी, सॉरी डाकुओं जैसा व्यवहार करती थी। Other hand the bird has always heard the talk of rishis, repeated the words of the rishis. जो चिड़िया ऋषि के साथ रह के ऋषियों की बातें सुना करती थी, वह उन्हीं के कार्यों को रिपीट करती थी ना, उन्हीं को जैसा बनी। तो जो जैसा संगत पाता है वैसा ही बन जाता है बच्चों। एंड लास्ट क्वेश्चन का आंसर देखिए, लास्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following sum of the story best? A bird in the hand is worth two in bush. One is known by the company one keeps, a friend in need, a friend indeed. देखिए यहाँ पर आंसर है one is known by the company one keeps ना, जो जिसकी कंपनी पाता है, जिस तरीके का संगत पाता है वैसा ही बन जाता है। हमने एक्सप्लेन भी कर दिया है यहाँ पर, इसको भी नोट कर लें। This quote sum the story best as it talks about the mental state of two birds born to some same parents but growing in different environment and eventually become becoming totally different individual. तो जो जैसा होता है, जैसी संगत पाता है वैसा ही बन जाता है। आई होप बच्चों आपको पूरी कहानी समझ में आई होगी। एक बार फिर से हम यहाँ दिखा दें, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपने नोट्स को तैयार करें, एक बार दो बार देखेंगे तो बिल्कुल समझ में आएगा। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर करें इस वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपके मित्र लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठाएं। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।